शोड़ाती बंद्रा मैचों के बाद वर्लकप के पॉइंट स्टेबल पर मच चुका है हाँ हाँ कार क्योंकि बाहर हो चुकी है यह तीन तीम है नमस्कार दोस्तों मैं हूँ यह श्तिवारी आप देखाए क्रिकेट फटाफट का 1068 वा एपिसोड आज 17 अक्टूबर की तारी न्यूस फैक्स अबडेट्स खबरे हर रोज सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर हम परोस्ते चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट कर लो सब्सक्राइब का बटन दोस्तों नीचे और बैल आइकन दबाईए चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं इस वीडियो की आ बटा लग गया वर्ल्ड क्रिकेट पर ICC पर क्योंकि भाई आप सवाल यह उठ रहा है कि आखिर क्या तैयारियां की है ICC ने आपने पिछ बढ़िया तैयार कर लिया आपने प्लेयर्स के लिए पढ़िया सिक्योर्टी सारे अरेज्मेंट कर लिया लेकिन भाई फैंस का क्य को लग जाता है उसका तो आदा जीवन खराब हो गया तो इसकी रिस्पॉंसिबिलिटी किसकी होगी फैंस के साथ दुर्वैबार कोई नई बात नहीं हिंदुस्तान में हमने दावाद वाले मैच में भी देख लिया था पुलिस वाले फैंस को थपड मार रहे है वो वीडि क्रिकेट दुनिया का क्रिकेट चल रहा है फैंस ना हो अगर लोग देखे नहीं मैच तो क्या क्रिकेट सर्वाइब कर पाएगा कोई भी स्पोर्ट सर्वाइब नहीं कर सकता और उनी फैंस के लिए विवस्ताओं के नाम पर कुछ नहीं है इवन उनकी सेफटी के नाम पर क तो आपका लाइक तो बनता है चलिए दोस्ता आगे बढ़ते हैं आसे बात करते हैं दिन बर की दूसरी बड़ी खबर की तो यह रिपोर्ट आ रही है शाकिबल हसन की इंजरी को लेकर बारत को अगला मैच बंगलादेश के साथ परसों खेलना है और इस मैच से पहले बंगला बंगलादेश पस्त है पॉइंट स्रेवल पर लेकिन शाकिबल हसन जो की इंजर्ड हुए थे पिछले मैच में न्यूजलेंड के खिलाफ था इंजरी हुई थी वो तो बोल रहा है कि मेरे को भारत के खिलना लेकिन उनकी जो स्कैन रिपोर्ट से वो अच्छी नहीं है शाक इंडिया के खिलाफ हमें खेलते हुए नजर नहीं आएंगे और इससे बंगलादेश और कमजोर ही नजर आएगा उनिस तारिक को तो शायद इंडिया जीतने वाला है उनिस तारिक को मुझे तो अभी तक ऐसी पिक्चर लग रही चलिए दोस्ता आगे बढ़ते आसे अब करते दिनबर की तीसरी बड़ी खबर की तो इंडिया पाकिस्तान मैच हुआ था इस मैच में जाहिर है एमदाबाद में भारत में मैच था तो भारत की पब्लिक आएगी इंडिया के लोग आएंगे तो देल लाक इंडिया के बंदें वहां बैटे हुए थे मेरे और आपके देकि जीए से फेन्स वैड ζЭ थे अचांि इसके बाद पाकिस्तान मैच हमारने के बाद पाकिस्तान के कोश मिखी आर्थर निया था उन्हों ने कहा था कि यह मुझे वड़क जैसा लग ही नहीं मुझे दो लग दोल इसा लागा इसा इसा लाग रोग SCP पाक्ष्म में माहल करेगा और अगर दोशी पाया जाते हैं मिक्की आर्थर पाकिस्तान के कोच तो उनके उपर पैनल्टी लगाई जा सकती है फाइन लगाया जा सकता है और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के उपर भी फाइन लगाया जा सकता है दरसल उसे वर्ल्ड इवेंट है और जिस भी रहुत पर सब स्काराइब होगा नटोवाट पैंडिया निघीद की जरशी जर्सें फीर तो यह था भारत के पक्षमंध ढोनों में दोस्ती ख़रबसानी थे तो आपने देखा तो आगे बढ़ते हैं सेवाद करते हैं दिन बर की चौती बड़ी रिपोर्ट की तो ये खबर दोस्तों निकलकर आ रही है वर्ल कप के सेकंड फेस से अभी तक शुरुबाती 15 मैचस में हमने देखा कि देश के जो बड़े क्रिकेटिंग सेंटर से चाहे मुंबई हो पुने ह हो चाहे बैंगलॉर हो चाहे कोलकाता हो वहां से अमूमन वर्ल कप के मैचस दूर रहे और धरमशाला दिल्ली एहमदाबाद में अभी तक मैचस चल रहे थे लेकिन अब सेकंड फेस शुरू होगा अभी ये तीनों चारों मैदान मुंबई पूने बैंगलॉर कोलकाता भी टायार हो चुक है क्योंकि अब जो मैक्स आने वाले होने वाले शुर्वात्य पंद्रा लेंगां इन शेरों में भी मैचेस हमें देखने को मिलेंगे एवन उन्यस तारिक को जो भारत-बंगलादेश का मैच हो पूना में ही होने वाला है तो लाइक कर दीजिए क्योंकि हम नए मैधानों को हमें देखने को मज़ा लेने को मिलेगा चलिए दोस्तों आगे बढ़ता है आज से पाशियोड़ी रिपोर्ट की तो ये ख़बर आ रही है आज के मैच को लेकर साउथ अफरीका के पास चांसे आज पॉइंट स्टेवल पर अपनी टॉप पोजिशन बनानेगा क्योंकि साउथ अफरीका आज नेदरलेंड के मैच फो खेला है तो इस मैच में सेफली हम बोल सकते हैं साउथ अफरीका जीतने वाली है अच्छा साउथ अफरीका तो जीत जाएगे आप भी जीत लो एक रुपे में 10,000 रुपे मिल रहे है फ्री में 25,000 रुपे मिल रहे है और प्लियर स्पॉट पर रोज मैचों के लिए नयनाए ओफर आते हैं इवन अगर आप 25-27 वाला कॉंटस खिलते तो आप 70,000 रुपे तक जीत सकते हो डिपॉजिट ओफर चल रहा है वर्ल्लकप के लिए जाधा पैसा डिपॉजिट करोगे तो कैश फ्री बोनस जाधा मिलेगा देर मत करना क्योंकि GST का टेंशन आपको लेने की जरूद नहीं जितना भी जीतोगे पहले वाले सिस्टम की तरह पूरा पैसा आपके पास ही बैंक अकाउंट में आएगा आपके भी हाप पर GST प्लेयर स्पोर्ट वाले बर देंगे देर मत करो प्लेयर स्पोर्ट पर खिलने शुरू कर दो लिंक इस इंदा डिस्क्रिप्शन मॉग्स चलिए दोस्तो आगे बढ़ते हैं आसे बात करते हैं दिन्वर की छटवी बड़ी खबर की यह रिपोर्ट आ रही है दोस्तो जौफरा आर्चर के हवाले से दरसल दोस्तो जौफरा आर्चर को लेकर अब इंगलिश क्रिकेट बोर्ट एक बड़ा फैसला लेने वाला है अफगानिस्तान के खिलाब इंग्लेंड हार गया था और इस हार को लगता है इंग्लेंड पचा नहीं पा रहा है क्योंकि कभी सोचा नहीं था इंग्लेंड के cricket फैंस ने कि वो अफगान के हाथों हार जाएंगे भारत में हाला कि हारे और इसके बाद जौफरा आर्चर को भारत आये हुए इस समय वह भारत में ही है हो सकता है कि इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड उन से बोले कि भाईया आप छोड़ो चालो सब इंजरी और आओ रश बैक करो हमें वर्लकप में जिताओ तो यह रिपोर्ट है कि आर्चर को रश बैक जल्दी जल्दी इंजरी से उनको व बात करते हैं दिन बर की साथ भी बड़ी रिपोर्ट की तो दोस्तों यह खबर निकल कर आ रही है पॉइंट स्टेबल को लेकर पॉइंट स्टेबल अब दिन पर दिन इंट्रस्टिंग होना शुरू हो चुका है क्योंकि दोस्तों हम नया कॉंटेक्ट समझ में आ गया है व सेमी फाइनल में जाने की ना के बराबर है नौ मैचस होने अब तीन मैचस अल्रेडी हार चुके हो लौ अफ एबरेज भी उठाओगे तो बचे हुए अब जो चैन चार ही जीत पाईगे तीन चार जीत कर आप जानी पाओगे साथ आठ नो पॉंट में आप जानी पाओगा रही है यहां से तो पंदरा दिन में यह पिक्चर क्लियर है कि शिलंका नैदालेंड सूपर फोर में तो नहीं पहुचेंगे हाने वाले मैचों में यह दों टीम मैचस में अच्छा अपनादर्शन भी करेंगी लेकिन सूपर फोर के चांस कहत्म हो गाए समी फाइनल को चां रहने वाली है सूपर फोर की तो ये तीन टीम है जो शुरवाती 15 मैचों के बाद अभी तक सेमी फाइनल की दौट से बाहर हो चुकी है अब इनमें से कौन सी टीम आपको लगता है कि बचे हुए अपने सारे मैचस जीत का सेमी फाइनल में पहुचकर सबको अहरान कर देगी म इंडिया के सबसे जादा चांसे से शुरवाती 15 मैचों के बाद सेमी फाइनल में जाने के आगे बड़ते हैं दोस्तों यह से बात करते हैं अब दिनमर की आठी बड़ी ख़बर की तो प्रेडिक्शन सबकी कभी सही हो जाती है कभी गलत हो जाती है लेकिन एक बड़ा वाक सुमित बजाज की जिन्होंने एक्स पर ट्विटर पर एक प्रेडिक्शन की ती जिसमें उन्होंने पहले भोल दिया था मैच से पहले कि अफगानिस्तान की सितारे वड़े अच्छे आज अफगानिस्तान जीतने वाला है इनकी प्रेडिक्शन बहुत वायरल हो रही है एक परिवार का सबन जाओ फ्री में जॉइन कर लो हमारे टेलिग्राम को आपको मज़ा जाएगा चलिए दोस्ता आगे बढ़ते हैं आसे बात करते हैं दिन भर की नौवी बड़ी रिपोर्ट की तो ये खबर आ रही है शलंका के कैम से दसुन शंका की रिप्लेश्मेंट की ही हुआ है यहां से यह सवाल खड़ा होता है कि कब तक वो मैच फिट हो पाएंगे क्या अगला IPL खेलेंगे या उससे पहले वापसी हो जाएगी हसरंगा की बड़ा सवाल RCV के लिए चलिए दोस्ता आगे बढ़ते हैं आसे बात करते हैं दिन बर की दसवी बड़ी रिपो भी नहीं हो जाती है जो कभी भी किसी भी दिन किसी भी देश को हराने की ताकत रखता है यह वही इंग्लेंड है जो पिछली बार वलकप जीता है तो जाहिर है जौज बटलर ने थोड़ा सा जोश बरा अपने खिलाडियों में लेकिन सचाई यह है कि गोरी टीमों को भारत की पिचो को देख कर जाहिरे जब हम लोग विदेश जाते थे बारत की टीम विदेश जाती थी तो ये लोग बहुत सीमिंग विएट उचाल बरी बिकट बनाकर इंडिया को पास लेते थे अब इनकी वैंड बज रही तो अच्छा हो रहा है कर्मा कंस बैक हो रहा है यह तुल वहिए दिन बार की दस बड़ी खबरे टेली ग्राम कर लिंक डिस्कूशन बॉक्स में प्लियर शब्सक्राइब नहीं कि तो सब्सक्राइब को बतर मीं नीचे फटाव इट करका बैल आए